तो मैंने गोधरा में देखा जहाँ पे बीजेपी की जीत हुई थी 258 वोट से, वहाँ पे मैंने देखा कि 1800 मुसलमान घरों में एक ही वोटर था।
आपका वोटर कार्ड कैंसिल हो चुका है, चुनाव नज़दीक है। अगर आप अपने पोलिंग बूथ पर वोट डालने जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि आपके पास में फिजिकली वोटर कार्ड तो है, लेकिन आपका नाम वोटर कार्ड लिस्ट में नहीं है और आप वोट नहीं दे सकते। जी हाँ, ये बड़ी बात निकल कर आई है। लगभग 12 करोड़ भारतवासियों के वोट नहीं है, वोटर लिस्ट के अंदर नाम कट चुके हैं और उनके पास में फिजिकली वोटर कार्ड ज़रूर है। अगर आप जानना चाहते हैं कि आपका वोटर कार्ड और वोटर लिस्ट में नाम अवेलेबल है तो स्क्रीन पर दिखाए जा रहे नंबर पर आप अपने वोटर कार्ड के ऊपर जो फोटो होता है उसके ऊपर एक कोड होता है, उस कोड को इस नंबर पर सेंड करें, आपको जानकारी मिल जाएगी कि आपका वोटर कार्ड वैलिड है या इनवैलिड हो चुका है। और अगर आप ये चाहते हैं कि अगर आप भी उन 12 करोड़ लोगों के अंदर हैं और अगर आप ये चाहते हैं कि आपका वोटर कार्ड को अप्लाई किया जाए तो आप इस ऐप को डाउनलोड करें जो हम आपको राइट साइड स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। तो ये जो आप इस वक्त यहाँ हमारी स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस ऐप को डाउनलोड करें और इस ऐप को डाउनलोड करने के बाद में आप अपने नंबर से उसे रजिस्टर करें और उसके बाद में आपका अगर वोटर कार्ड मिसिंग है तो आप मिसिंग की उसमें डिटेल भर सकते हैं। अगर आपके वोटर कार्ड की जो जानकारी है वो गायब हो चुकी है, यानी कि आपको वोट देने का अधिकार ख़त्म हो चुका है, तो आप अपने वोटर कार्ड को इसके अंदर रजिस्टर करा सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि आपको ये लिंक मिले तो आप जो स्क्रीन पर नंबर दिखाया जा रहा है उस नंबर के ऊपर आप मैसेज करें, कुछ ही देर बाद आपके वोटर कार्ड की जानकारी आप तक पहुंच चुकेगी। देश का सबसे बड़ा त्योहार यानी कि इलेक्शन नज़दीक है और लगभग 12 करोड़ वोटर ख़ालिद सैफुल्लाह के मुताबिक गायब हैं। क्या आप भी उन 12 करोड़ वोटर में हैं? तो आखिर क्या है वोटर कार्डों का खालमेल? चलिए सीधे जिन्होंने ऐप बनाया है उनके पास लिए चलते हैं, जहां हमारे वरिष्ठ संवाददाता अली आदिल खान उनसे बात कर रहे हैं। वीडियो चलाओ भाई।
उसी का शहर, वही मुद्दई, वही मुंसिफ। हमें यकीन था हमारा कसूर निकलेगा। यकीन आए तो एक बार पूछ कर देखो, जो हंस रहा है वो जख्मों से चूर निकलेगा। आज जब हम बात हिंदुस्तान में सांप्रदायिक सद्भाव, प्यार, मोहब्बत की करते हैं तो बहुत सारे सवाल हमारी सांप्रदायिक सद्भाव के ऊपर खड़े हो जाते हैं, हमारी सियासत के ऊपर खड़े हो जाते हैं। हम ये देखते हैं कि हमारा लोकतंत्र खतरे में है और हमारा संविधान भी खतरे में है। इसके लिए बहुत शोर मचाया जा रहा है, लेकिन कुछ लोगों का मानना है कि सब कुछ ठीक चल रहा है, ऑल इज़ वेल।
लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ऑल इज़ वेल में किसका रोल है और अगर सब कुछ ठीक नहीं है तो किसका रोल है। ऐसे में सबसे पहले हम जिम्मेदारी ठहराते हैं हिंदुस्तान के वोटर को। चूँकि अब चुनाव का दौर है, एक बहुत बड़ा हमारा त्यौहार जिसको हम आम चुनाव, लोकतांत्रिक त्यौहार के नाम से जानते हैं, वो सर पर है। हमें लगता था कि इस त्यौहार पर खुशी होनी चाहिए थी, एक पर्व है तो जाहिर है पूरा देश खुशी में डूबा हुआ होता, मगर अनफॉर्चुनेटली एक खौफ का माहौल है। आ, इसी पस मंज़र में हम आपको आज अपनी एक ऐसी ख़ास शख्सियत से, ख़ास मेहमान से मुलाकात कराने जा रहे हैं जिन्होंने वाकई इस पर्व में खुशियों की एक रंग भरने की कोशिश की है। और जब आप उनसे बात, जब हम उनसे बात करेंगे तो आप देखेंगे कि वो जो हमारा लोकतांत्रिक पर्व है, जिसको हम लोकतांत्रिक पर्व कहते हैं, उसमें खुशी कैसे आती है। जाहिर है वो वोटर के माध्यम से आती आती है। हमें लगता है कि हम उनसे बात करने से पहले ये ज़रूर बता दें कि हिंदुस्तान में वोटर की जो अहमियत है वो बहुत बहुत ही नाजुक है, बहुत ही परेशान कुन है और बहुत ही दयनीय भी है। वोटर का वक्त जब आता है तो सर पर बिठा लिया जाता है, लेकिन जैसे ही वक्त जाता है तो गिरा दिया जाता है। चलिए इस संबंध में भी बात करेंगे, लेकिन हम सबसे पहले बात ये करते हैं कि वोटर मिसिंग आईडी एक जो एप्लीकेशन बनाई गई है वो ख़ालिद सैफुल्लाह साहब जो हैदराबाद के रहने वाले हैं, बहुत ही अहम ये एक एप्लीकेशन है जिसको जगह जगह सराहा जा रहा है। हम उन्हीं से बात करते हैं। ख़ालिद सैफुल्लाह साहब, आपका बेहद खैर मकदम है हमारे अपने चैनल्स में।
जी आदाब, अस्सलाम वालेकुम, शुक्रिया मुझे यहाँ बुलाने का।
जी हाँ, यकीनन, और आप एक बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी हैं। सबसे पहले हम ये आपसे पूछना चाहेंगे, आपने जो एप्लीकेशन बनाई है उसकी तफसील आप बताइएगा, और उसमें जो चैलेंजेस आपको हैं और जो थ्रेट्स हैं वो भी ज़रा सा हमारे नाजरीन को और दर्शकों को बताइएगा।
जी आ, हमारा जो एप्लीकेशन है उसका नाम है मिसिंग वोटर्स ऐप। हम आ, जो करते हैं, मैं उनको आ, उस काम को पांच स्टेजेस में डिवाइड करता हूँ। आसानी से याद रखने के लिए मैं उसे मिस्टर कैट कहता हूँ।
अच्छा।
मिस्टर कैट, एम से मिसिंग वोटर आइडेंटिफिकेशन। तो हमारा काम है उन घरों को पहचानना जहां वोटर मौजूद हैं लेकिन उनके पास उनका नाम वोटर लिस्ट से गायब है। टू आर रीच, किसी भी तरह से उन घरों तक कोई वॉलंटियर को, एनजीओ को या किसी को भेजना, सेकेंड स्टेप है। थर्ड इज कलेक्ट डिटेल्स, तो उनका कार्ड नहीं है तो वोटर नया कार्ड अप्लाई करने के लिए जिन जिन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होती है वो डॉक्यूमेंट्स उनके पास से कलेक्ट कर लेना।
फोर्थ जो हमारा काम है वो ए ए अप्लाई करना, electioncommission के वेबसाइट में इनके डॉक्यूमेंट्स को अप्लाई करना। और लास्ट जो काम है वो बहुत इंपॉर्टेंट काम है, एप्लीकेशन को ट्रैक करना। सिर्फ अप्लाई करने से काम नहीं होगा, क्योंकि अप्लाई करने के बाद पांच स्टेज होते हैं। एप्लीकेशन सबमिटेड पहला स्टेज है, बीएलओ अपॉइंटेड दूसरा स्टेज है जो electioncommission करती है, थर्ड स्टेज है बीएलओ जो अपॉइंट होता है वो घर पे जाके वेरीफाई करे, फील्ड वेरिफिकेशन थर्ड स्टेज है, फोर्थ स्टेज है एक्सेप्टेड रिजेक्टेड, और फिफ्थ स्टेज है एपिक नंबर जनरेटेड। मतलब आप जब एक नया वोटर कार्ड अप्लाई करते हैं उससे लेके पांच स्टेजेस में अगर एप्लीकेशन कोई भी स्टेज पे रुकता है तो हम लोग उसे ट्रैक करते हैं, उसकी electioncommission को बीएलओ से ज़रूरत पड़ी तो उनसे बात करते हैं और देखते हैं कि ये काम पूरा हो जाए और इलेक्शन से पहले वोटर को उनका वोटर कार्ड मिल जाए और वो वोट करने का उन्हें मौका मिले।
टू कैट्स की आप बात कर रहे हैं और जाहिर है बहुत इंपॉर्टेंट आपने उसको एब्रीवेट करके बताया, समझाया, हमारे दर्शकों को शायद चीज़ें समझ में आएंगी। ये बिल्ली चूहे का खेल भी देश में चलता रहता है, है ना?
जी।
आप एक कोशिश लेकर चले, क्या आपको थ्रेट्स नहीं आई होंगी? हो सकता है कि आप जिन वोटर्स के नाम डालना चाहते थे पॉलिटिकल पार्टीज में, किसी किसी भी पॉलिटिकल पार्टी की बात नहीं कर रहा, लेकिन जो पॉलिटिकल पार्टीज के रिप्रेजेंटेटिव हैं उन्होंने आपको रोकने की भी कोशिश की होगी।
देखिए, मैं एक चीज़ में यकीन करता हूँ कि मौत से पहले मौत तो आने वाली नहीं है। जितने सांसें मैं मेरी किस्मत में अल्लाह ताला ने लिख दी है उतने तो मैं लेके रहूँगा। और अगर अगर इस नेक काम में मैं मुसलमानों की अदालत की नहीं सबकी बात करता हूँ, जो जो हमें वोट का हक दिया गया है बाबा साहेब अंबेडकर ने 1928 में, अब अब उस टाइम पे ज़रा सोच के देखिए, साइमन कमीशन के सामने बाबा साहेब अंबेडकर ने ये प्रस्ताव रखा कि हर शहरी को वोट का हक देना जा, दिया जाना चाहिए। ये वो ज़माना था जब यूरोप जैसे डेवलप्ड कंट्रीज़ में सब लोगों को वोट का हक नहीं था, कई कंट्रीज़ में ख़वातीन को वोट का हक नहीं था। वैसे माहौल में भी बाबा साहेब अंबेडकर ने कहा कि अगर हिंदुस्तान में सबकी भलाई होनी चाहिए तो हर आदमी को वोट का हक देना चाहिए। तो वैसा आपको वोट का हक मिला। जब वो वोट के हक को कुछ लोग शरारत करके छीन लेना चाह रहे हैं तो मैं ये मेरी जिम्मेदारी समझा कि मैं लोगों तक बताऊं और उन्हें उनका हक वापस दिलाऊं।
नहीं, सो, देखिए, ये सोशल रिफॉर्म है ना, सोशियो पॉलिटिकल रिफॉर्म की आप बात कर रहे हैं, देश में एक नया इनकलाब आप ला रहे हैं। जाहिर है हम सब जानते हैं दावे बहुत सारे होते रहे हैं electioncommission की तरफ से भी और पॉलिटिकल पार्टीज़ की तरफ से भी। सच्चाई कुछ और है जो हमारे दर्शक जानते हैं कि इतनी बारीक नज़र रखने के बावजूद भी, है ना, आपने एक डाटा दिया था, हम सुन रहे थे आपकी एक ऑडियो, एक, एक, एक वीडियो सुन रहे थे, तो आप उसमें फरमा रहे थे कि 12 करोड़ वोटर्स मिसिंग हैं, जिसमें से आपने एक डाटा दिया था 3 करोड़ मुस्लिम, 4 करोड़ दलित और 5 करोड़ जनरल्स। तो ये जनरल्स में जो है वो ज़ाहिर एक बड़ा डाटा चला जाता है 5 करोड़ का। तो ऐसा क्यों किया जा रहा है और इसके लिए जो है वो आपको क्या लगता है कि कितने दिन के अंदर आप इस टारगेट को अचीव कर लेंगे कि सारे वोटर्स लिस्ट के अंदर एंटाइटल्ड एंड लिस्टेड?
जी, जी, आपका जो पहला सवाल था कि मैंने जो आंकड़ा दिया था 12 करोड़ वोटर्स मिसिंग का, वो आंकड़ा हमें कैसे पता चला? देखिए, हमारी जो एनालिसिस होती है दो डेटाबेसेस को कंपेयर करते हैं, एक है सेंसस, दूसरा है इलेक्टोरल डेटा। सेंसस का जो डेटा है, सेंसस में एक टेबल है जिसका नाम है H H zero one household size table. वो टेबल कहता है कि हिंदुस्तान में हर डिस्ट्रिक्ट का उसमें परसेंटेज है कि ये स्टेट में, डिस्ट्रिक्ट में, सब डिस्ट्रिक्ट लेवल तक एवरेज हाउस होल्ड साइज क्या है, एवरेज घर में कितने आदमी रहते हैं और ऐसे घर कितने हैं जिनमें सिर्फ एक ही आदमी मौजूद है। तो इंडिया का एवरेज है 4.1, मतलब हिंदुस्तान में 4% घर ऐसे हैं जिनमें एक ही आदमी रहता है। अब दूसरा जो डेटा है वो है electioncommission का डेटा। electioncommission का डेटा पीडीएफ फॉर्मेट में, इमेज फॉर्मेट में रहता है, इमेज फॉर्मेट। तो हम लोगों ने प्रोग्रामिंग करके जो इमेज फॉर्मेट में जो डेटा है उसको हम लोगों ने टेक्स्ट में कन्वर्ट किया, फिर हम लोगों ने एक्सेल में कन्वर्ट किया और उसी तरह की रिपोर्ट निकाली जो सेंसस में थी। सेंसस की रिपोर्ट के हिसाब से मैंने कहा था आपको कि पाँच चार परसेंट घर ऐसे हो सकते हैं जिसमें एक वोटर हो। इलेक्टोरल डेटा के हिसाब से हमें लगा कि 10% घर ऐसे हैं जिनमें एक ही वोटर है। और क्योंकि इलेक्शन डेटा में वोटर फाइल में नाम और गार्डियन नेम रहता है और मुस्लिम नेम्स यूनिक होते हैं, हमें यह देख के ताजुब लगा कि 17% मुसलमान घर ऐसे मिल रहे थे जिसमें एक ही वोटर है। अब हम लोगों को डेटा वेरीफाई करना था, तो हम लोगों ने 10 जगहों एनजीओ से राब्ता किया कि हमारे पास एक फाइंडिंग है, हम ग्राउंड पे आके ज़मीनी हकीकत देखना चाह रहे हैं। थोड़े दलित ऑर्गेनाइजेशंस थे लखनऊ में, नांदेड़ में, नागपुर में, वो डेटा उनके साथ जाके हम लोगों ने ग्राउंड पे सर्वे करना शुरू किया। सर्वे में हमें दो मेन रीजंस मिले। नंबर एक थी शरारत। देखिए शरारत करते कैसा है, electioncommission वेबसाइट में एक फॉर्म है जिसका नाम है फॉर्म 20। फॉर्म 20 का मतलब ये है कि मैं हर पोलिंग बूथ में हिंदुस्तान में कौन से पॉलिटिकल पार्टी को कितने वोट मिले थे वो मैं देख पाऊंगा। अगर फ़र्ज़ कीजिए मैं एक पॉलिटिकल पार्टी का सपोर्टर हूँ और मुझे ये पता चला कि ये पोलिंग बूथ में मेरे अपोजिशन पार्टी को ज़्यादा वोट मिले हैं, तो वो पॉलिटिशियंस करते क्या हैं, गवर्नमेंट electioncommission की वेबसाइट पे जाते हैं, फॉर्म सेवन ऑनलाइन एंटर करते हैं, वहाँ के चंद लोगों के नाम और वोटर आईडी ले लेते हैं और electioncommission की वेबसाइट में फिल कर देते हैं। फॉर्म सेवन वो फॉर्म है जिससे आप किसी को किसी का नाम वोटर लिस्ट से निकाल दे सकते हैं।
सर यहाँ थोड़ा सा बात करनी पड़ेगी। आपने फॉर्म सेवन की बात की, मैंने इस संबंध में जब राब्ता साधा electioncommission के बी एल ओ से, तो मुझे ये पता चला कि फॉर्म सेवन के बाद सिर्फ फॉर्म सेवन ऑनलाइन भर के काम नहीं चलता, बल्कि हम वेरिफिकेशंस चाहते हैं और हम ये पता करते हैं कि जिसका नाम लिस्ट से निकाला जा रहा है फॉर्म सेवन के फॉर्म सेवन के माध्यम से, क्या वो जेन्युइन है कि नहीं। अब उसमें दो कंडीशंस हैं, या तो वो लोग जो ट्रांसफ़र हो गए, पोस्टिंग हो गई, सरकारी लोग थे, है ना, पहले बी थर्टी थ्री में रहते थे, अब जो है वो आंध्र प्रदेश शिफ्ट हो गए, पोस्टिंग हो गई। एक तो ये ग्रुप होता है जो सरकारी लोगों का पोस्टिंग, ट्रांसफ़र और शिफ्टिंग का होता है। एक होते हैं टेनेंट्स, किराएदार, मकान मालिक के यहाँ तीन साल रहे और तीन साल के बाद वो वहाँ से चले गए। तो उसमें क्या होता है कि एक ऑटोमेटिक प्रोसेस है electioncommission का जी, और वो ऑटोमेटिक प्रोसेस ये होता है कि वो हर साल चुनाव के बाद, ख़ासतौर से चुनाव, ये लोकसभा चुनाव के बाद एक, एक सर्वे शुरू करते हैं कि ये इस नंबर पे जो वोटर था अब वो लिस्ट में है कि नहीं।
जी।
वोटर आईडी तो मेरे जेब में है, लेकिन वोटर लिस्ट में मेरा नाम नहीं है।
जी।
तो पता ये चला था कि मैं उस एड्रेस पर अब रह ही नहीं रहा, रही, रह नहीं रहा हूँ जहाँ तीन साल पहले था।
जी।
और वहाँ जो सर्वेयर टीम थी, जो electioncommission की टीम थी, उसने मेरा नाम लिस्ट से वहाँ निकाल दिया था वेरिफिकेशन के बाद।
जी। जी।
तो अब ऐसे में सिर्फ फॉर्म सेवन भर के क्या वोटर लिस्ट से नाम निकाल दिया जाना पॉसिबल लगता है आपको?
नहीं, बिल्कुल नहीं। देखिए <clears throat> मैंने दो वजह कहा। एक है किसी, मुझे ऐसे लोग मिले जो वही घर में पिछले पंद्रह साल से रह रहे हैं, जो 2014 में वोट किया था, उनके पास वोटर कार्ड है, फिर भी उनका नाम वोटर लिस्ट से गायब है। तो आप जैसा कह रहे हैं फॉर्म सेवन का गलत इस्तेमाल कुछ लोग कर रहे हैं। फॉर्म सेवन जब अप्लाई करते हैं तो ये होना चाहिए, और रूल भी यही है कि एक बूथ लेवल ऑफिसर वो फॉर्म को लेके जाए और वेरीफाई करे या उसे एक्सेप्ट या रिजेक्ट करे।
ये होता है,
बट अक्सर जगहों पे हमने ये भी देखा है कि बूथ लेवल ऑफिसर्स क्योंकि डायरेक्ट एम्प्लॉयज़ नहीं है electioncommission के, वो कोई दूसरे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से ताल्लुक़ रखते हैं, डिप्टेशन पे होते हैं, तो उन्हें लोग मैनेज कर लेते हैं और मैनेज करके निका नाम निकल जाता है, नाम निकल जाता है।
डेपुटेशन होता है। ये है, देखिए दर्शकों के लिए ये इंपॉर्टेंट पहलू है, ये दर्शक इस बात को समझ लें, क्योंकि हमारा मकसद जो है समझना और समझाना है चीज़ को, राइट।
ये
हम ये बताना चाहते हैं कि यहाँ जो बात हो रही है वो एक डिस्कशन नहीं है, बल्कि इस वक्त हम दर्शकों को, अपने वोटर्स को, जो तकदीर बदलते हैं मुल्क की, है ना, सरकारों को बदलते हैं, आपका काम है वो, इनका काम अकेले का नहीं, मेरा काम भी अकेले का नहीं।
तो चूँकि इस वक्त पूरे देश में लाखों लोग इस बात को सुन रहे हैं, ये बात समझ लें कि यहाँ मामला जो है वो सिर्फ और सिर्फ सरकारों की जिम्मेदारी नहीं होती, बल्कि जिम्मेदारी आपकी भी है। जब आप कहीं ट्रांसफ़र हों तो नाम एनलिस्ट कराएं अपना, जब कहीं दूसरी जगह से शिफ्ट हो रहे हों तो पता करें। ये हम लोगों को जागरूक होना पड़ेगा। ये लोग तो काम कर रहे हैं। इस संबंध में आपको कुछ थ्रेट्स होती हैं, जैसे कि हमें मालूम हुआ, और बी एल ओस को जो बूथ लेवल ऑफिसर्स होते हैं उनको जो है इन्फ्लुएंस कर लिया जाता है, ये भी हमें मालूम हुआ।
एक तो फॉर्म सेवन था, दूसरी जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है वो जेन्युइन भी है, वो ये है कि इकोनॉमिकली बैकवर्ड है, मुस्लिम्स हैं, दलित्स हैं और दूसरे जो लोग हैं, एक जगह पे आप जैसा कह रहे थे चार साल नहीं रहते, किराया बढ़ जाता है तो बदलते रहते हैं।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ, बदलते रहते हैं।
अब उन्हें पता नहीं चलता कि उन्हें जाके वोटर कार्ड में भी अपना एड्रेस चेंज करना है, वो नहीं कर पाते हैं। तो इसलिए जैसा वेरिफिकेशन को लोग आते हैं, बीएलओ को कोई मैनेज कर लेते हैं या बीएलओ भी उनको नाम निकाल देते हैं। तो ये दो वजूहात की वजह से हम लोगों ने देखा कि बहुत ज़्यादा वोटर्स सिस्टम से गायब हैं।
हम्म।
ये प्रॉब्लम है। तो इसका सोल्यूशन क्या है?
हाँ।
इसका सोल्यूशन देखिए, हम लोग लोगों से एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो जाके अपना एड्रेस चेंज करें। हम लोगों से ये भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो electioncommission की वेबसाइट में जाए, वहाँ पे अपना ट्रैकिंग नंबर दे और सर्च करे, अगर नहीं रहा तो फिर जाके फॉर्म फिल करे। सेंसस कहता है, सेंसस के हिसाब से 42% ऑफ मुस्लिम्स आर इलिटरेट्स 2011 के हिसाब से।
हम्म। ठीक है।
और तो यहाँ पे electioncommission और वोटर्स, इकोनॉमिकली बैकवर्ड्स, पुअर लोग जो होते हैं, इनके बीच में सिविल सोसाइटी और एनजीओ का आना बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
जिम्मेदारी हम लोग लेना है कि इन तमाम लोगों का वोटर कार्ड कहीं डिलीट ना हो और ये अभी सिस्टम में अवेलेबल है।
यहाँ एक सवाल आ गया, मेरा ख्याल है हमारे दर्शक इस बात को समझ रहे होंगे, और वो सवाल आपकी तरफ से है। वो सवाल ये है कि जब बात कुछ एन जी ओज़ के इन्वॉल्वमेंट की होती है तो हम ये बात जानते हैं कि कुछ अलग-अलग एन जी ओज़ अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ एसोसिएटेड होती हैं। जब आप किसी एन जी ओ को उस इस पूरी प्रोसेस में इन्वॉल्व करते हैं तो क्या आप ऐसी कोई जांच करते हैं कि इस एन जी ओ का ताल्लुक किस पॉलिटिकल पार्टी से है, या एट रैंडम किसी को भी चुन के आप काम पकड़ा देते हैं?
देखिए, सर्वे के हद तक हमारे हमारे पास उतने चॉइस करने की के हालात में नहीं थे।
हाँ। हाँ।
जिन्होंने भी कहा हम आपकी मदद करेंगे, आप आपका डेटा लेके आइए, हम आपको ग्राउंड पे लेके जाएंगे, आपको सिक्योरिटी मिलेगी, तो हम लोगों ने उन एन जी ओज़ के साथ चले गए। अभी हालात, अभी देखिए, अभी एन जी ओज़ की ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
Any individual can do this work.
अच्छा।
हम लोगों ने ऐप लॉन्च किया, वो हाल मार्च से पहले, मार्च से पहले सिर्फ एक दो तीन हज़ार डाउनलोड्स हुए थे और एक दो तीन हज़ार लोगों का वोटर कार्ड एनरोल हुआ था। फिर जैसा ही वो वीडियो एक मेरा वायरल हो गया, आज अल्हम्दुलिल्लाह मीडिया के ज़रिए जर्नलिस्ट भाइयों और बहनों उन, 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 उन्होंने इंटरव्यू लिया तो लोगों को बात पता चली तो एक लाख चालीस हज़ार लोगों ने इस ऐप को इंस्टॉल किया है। और वो ज़िम्मेदारी लेके अपनी बूथ को अपनी बूथ के अनरजिस्टर्ड वोटर्स को रजिस्टर कर रहे हैं। फोर्टी फाइव थाउज़ेंड नए वोटर्स को इस ऐप के ज़रिए से सिर्फ़ एक एक महीने में सिस्टम में ला लिए हैं।
अच्छा।
तो मैं कहना ये चाहता हूँ कि एन का मतलब ये नहीं कि एक रजिस्टर्ड एनजीओ हो।
हाँ नहीं ठीक है, सही है, वो तो बात बिल्कुल सही समझ में आया।
हम लोगों ने आसान काम इतना कर दिया है, अगर आप कोई भी जिन जिनके पास स्मार्टफोन हो, जिन्हें थोड़ी सी टेंथ क्लास भी अगर पास हो, तो उतनी भी नॉलेज हो तो वो सिर्फ दो घंटे स्पेंड करेंगे तो अपने बूथ में जितने भी अनरजिस्टर्ड वोटर्स हैं उनको इसी ऐप के ज़रिए एनरोल कर सकते हैं।
वो चला सकते जहन में या आसिफ तुम्हारे जहन में कोई आ रही हो बात तो?
जी, मेरे जहन में एक सवाल है, क्या सरकार इस मामले के अंदर इतनी मजबूत नहीं है जो काम आपने अकेले ने किया? वो सरकार इतने बड़े इदारे हैं उनके पास में, technologie है, वो सब कुछ ये कर सकती थी। कहाँ तक सरकार की मंशा लगती है कि सरकार या electioncommission इस तरफ ध्यान नहीं देना चाहता और इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी? या जो 12 करोड़ आप लोग बता रहे हैं जो हमारे मतदाता हैं, अगर वो वोट नहीं देंगे तो हम दर्शकों के लिए जानना चाहते हैं कि उसका असर किन पार्टियों पर ज़्यादा पड़ सकता है।
देखिए, पहले स, पहला सवाल, हम लोगों को इलेक्ट्रिसिटी बिल कैसा आता है?
जी।
हर महीना कोई इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट से आता है, हमारा मीटर चेक करता है और हाथ में बिल देता है। फ़र्ज़ कीजिए ऐसा ना हो और इलेक्ट्रिसिटी बिल के ऑफिस पे कोई लोग जाके बैठे हो और आपको कहे कि आप जाके बिल बने, तो 50 परसेंट ऑफ इंडियंस, हम हम लोग 50 परसेंट ऑफ टाइम जाके बिल ही नहीं बनेंगे।
ठीक है,
तो ये ही काम electioncommission क्यों नहीं करती? क्यों ना बूथ लेवल ऑफिसर इसी तरह का ऐप लेके घर पे क्यों ना आएगा, आके वो चेक कर सकता है, अगर नहीं है तो वहाँ ऐड कर देंगे तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा।
वही हम पूछना चाह रहे थे।
देखिए, खुद नहीं चाहती नहीं कैसे, हम लोगों ने ये जब कर, कर्नाटक में जब हम लोगों ने आइडेंटिफाई किया कि 18 लाख मुसलमान घरों में से वोटर गायब हैं, तो हम लोगों ने सबसे पहले electioncommission से जाके रिक्वेस्ट की, electioncommission को कहा कि आप फिर से एक बार इलेक्टोरल ड्राइव कंडक्ट कीजिए। तो वहाँ की electioncommission जो कर्नाटका की थी उस टाइम पे मान ली और कर्नाटका के electioncommission ने इलेक्टोरल ड्राइव किया। हमारे ऐप के जो 8000 वॉलंटियर्स थे उन्होंने न्यूज़ स्प्रेड की इलेक्टोरल ड्राइव के बारे में और 12 लाख वोटर्स कर्नाटका के इलेक्शन में सिस्टम में आ गए।
जो मुस्लिम थे
जी, 12 लाख जो थे वो पूरे थे, सभी सभी लोग मिला के थे जी।
सभी लोग मिला के, लेकिन ज़्यादातर तादाद मुस्लिमों की थी।
परसेंटेज में ज़्यादातर थे, वो हमारी फाइंडिंग थी, बट जो एनरोल हुए वो पूरे थे। ये ऐप एक तबके के लिए, एक रिलीजन के नहीं है, ऐप सबके लिए है। देखिए, मेरी पहली फाइंडिंग तो गुजरात में हुई। गुजरात के इलेक्शंस में हो जाने के बाद मैंने उन जगहों पे एनालिसिस करना शुरू किया। तो मैंने गोधरा में देखा जहाँ पे बीजेपी की जीत हुई थी 258 वोट से, वहाँ पे मैंने देखा कि 1800 मुसलमान घरों में एक ही वोटर।
तो उसके बाद क्योंकि गुजरात का इलेक्शन हो चुका था, कुछ कर नहीं पाते, अगर वो बोलने से कुछ फ़ायदा नहीं हो रहा था, तो मैंने नेक्स्ट जो इलेक्शन था गुजरात का वो कर्नाटक का इलेक्शन था। तो कर्नाटक का इलेक्शन में जैसे ही कर्नाटक का नया इलेक्टोरल रोल फाइनल हो गया, मैंने तभी पूरी इलेक्टोरल रोल्स को डिजिटलाइज कर दिया और मैंने कहा कि 18 लाख कर्नाटका में, असल में कर्नाटका में मैंने कहा कि 50 लाख वोटर सिस्टम से गायब है, जिसमें 18 लाख मुसलमान हैं। बट वक्त बहुत कम था, तो हम लोगों ने सिर्फ फोकस मुस्लिम्स पे इसलिए किया क्योंकि मुझे एक्सेस ज़्यादा था मुस्लिम एनजीओ से और वक्त भी मेरा कम था, कुछ ना कुछ करके हम लोग बताना चाहते थे ताकि नेक्स्ट लेवल पे ज़्यादा और ज़्यादा पैमाने पे कर सके।
कहीं इस तरीके से हम इसको देख सकते हैं कि जो हिंदू राष्ट्र बनाने की कोशिश है वो सीधे तौर से कोशिश है कि मुसलमान वोटर का फॉर्म सेवन भर दिया जाए और वो उनका वोट देने का अधिकार उनसे छीन लिया जाए। क्या हम इस तरीके से इसको देख सकते हैं?
जी, मैं जितना डेटा और रिसर्च मैंने किया है उससे मैं ये साबित नहीं कर सकता कि इस तरह से हो रहा है। मैंने कहा कि कुछ पॉलिटिशियंस जो बूथ मैनेज कर रहे हैं वो कर रहे हैं, वो उसका प्रूफ मेरे पास है।
आपके ध्यान में भी कोई बात आ रही है?
हाँ, मेरी यही एक सवाल है कि ये जो वोटर आपका जो ऐप आपने बनाया है उससे पहले आपके आइडिया आया है, आपको ऐसा लगता है कि खास करके उन लोगों का वोटर आईडी कार्ड का, उनका कट गया है जो अल्पसंख्यक, खासकर मुसलमान लोगों को टारगेट करा गया और जिसकी वजह से आपको, आपके मन में जल्दी से ये आ गया कि नहीं मुसलमानों को ज़्यादा टारगेट करा जा रहा है, इसी वजह से आपने ऐप को बनाया?
देखिए, मैं सिर्फ यहाँ पे डेटा के हिसाब से मैं बात करता हूँ। मैंने आपको कहा कि सिंगल पर्सन हाउस होल्ड पूरे कम्युनिटीज़ में थे, मुस्लिम और दलित कम्युनिटीज़ में उनका परसेंटेज ज़्यादा था, ए, एक पॉइंट है। दूसरी चीज़, हाँ, कुछ मैंने ये भी कहा कि कुछ पॉलिटिशियंस फॉर्म सेवन का इस्तेमाल कर रहे हैं, इसके भी हमारे पास प्रूफ हैं। अब वो जो पॉलिटिशियंस कर रहे हैं वो तो एक पहलू है। दूसरा, मैं मानता हूँ कि चोर उसी घर में चोरी करता है जब चोर को पता चलता है कि उस घर के लोग सोते रहते हैं। तो मैं इक्वली दोष देता हूँ कम्युनिटी के लीडर्स को, लिटरेट्स को, सब किसी को, क्योंकि आप जानते हैं वोट की अहमियत क्या है। आप पाँच साल <clears throat> एक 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 किस्सा मैं आपको सुनाना चाहता हूँ, क्योंकि वोटर रिलेटेड एक मीटिंग को मैं गया था, वहाँ पे एक मौलाना थे, इतनी जोशीला बयान किया उन्होंने कि भाईचारा हिंदुस्तान से ख़त्म हो रहा है, अनएम्प्लॉयमेंट चले जा रहा है, वो करना है। और तो बयान से लोग एकदम जोशीले हो गए, सब हो गए। उसके बाद मैंने कहा कि हज़रत आपके पास वोटर कार्ड है? तो उन्होंने कहा है। तो मैंने निकाल के चेक किया, उनका ही वोट गायब था। तो मैंने उनका ही वोट गायब, तो मैंने कहा आपने बयान तो अच्छा कर लिया, पहले आप अपना वोट ला लीजिए, क्योंकि वोट ही एक चीज़ है, अपना मत, वो तो एक, एक चीज़ है जो आपको, आपकी ताकत है वो।
जी।
तो इसको, इस पे आप फोकस कीजिए, इसकी इम्पोर्टेंस लोगों को बताइए।
तो ऐसे में उनको क्या इकदाम लेने चाहिए, उनको कहाँ से आपके एप्लीकेशंस नोट करके डाउनलोड करके, है ना, अपने नामों को वोटर लिस्ट में डाल लेना होगा, उसके लिए आपके पास क्या सोल्यूशन है?
अ, सबसे पहले मैं एक आसान तरीक़ा बताता हूँ। हमारा एक नंबर है double nine six three seven four eight one eight seven. मैं रिपीट करता हूँ, double nine six three seven four eight one eight seven. मैं तमाम लोगों से अपील करता हूँ, गुजारिश करता हूँ कि अपना वोटर कार्ड नंबर जो फ़ोटो के ऊपर के हिस्से में रहता है, जिसे एपिक नंबर भी कहते हैं, उस नंबर को जो मैंने अपनी नंबर कहा उस पर मैसेज कीजिए। अगर आपका वोटर कार्ड वैलिड है, अभी तक इलेक्टोरल लिस्ट में है, तो आपको आपका पोलिंग बूथ और आपके वोटर डिटेल्स मैसेज में रिप्लाई आ जाएगा, तो आप उसमें देख सकेंगे और उस, उसी पोलिंग बूथ को जाके उस दिन आप इलेक्शन में वोट कर पाएंगे। अगर आपका नाम इलेक्टोरल लिस्ट से, वोटिंग लिस्ट से डिलीट कर किया गया है, तो आपको एक मैसेज आएगा कि आपका नाम डिलीट हो चुका है, आप मिसिंग वोटर्स ऐप के ज़रिए आपका नाम दो मिनट में ऐड कर सकते हैं। तो मैं तमाम लोगों से गुजारिश करता हूं कि इस नंबर पे दो पैसे तीन पैसे लगेंगे आपको मैसेज करने के लिए। अपने पूरे ख़ानदान वालों का मैसेज करके देखिए, अपने गली वालों के नाम नंबर मैसेज करके देखिए, तो आपको पता चल जाएगा किसके पास वोटर है, किसके पास वोट कार्ड नहीं है, और नहीं है तो आप ऐड कर दीजिए। दूसरी अपील मेरी ये है कि आप प्ले स्टोर से या एप्पल स्टोर से, आपके पास अगर एप्पल फ़ोन है तो मिसिंग वोटर्स ऐप डाउनलोड कर लीजिए। अगर आप मिसिंग वोटर्स ऐप डाउनलोड कर लेंगे तो पहले आपको पहले बार क्रिएट अकाउंट करना पड़ेगा। आपको अपना अकाउंट क्रिएट कर, करने कर, करते वक्त एक छोटा सा फॉर्म है जिसमें आप अपनी पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी और अपनी असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी एंटर करेंगे और रजिस्टर कर लेंगे। एक बार अगर आप जब रजिस्टर कर लेंगे, तमाम इंडिया के साठ चार हज़ार दो सौ तकरीबन असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, उनमें से 887 असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसीज का डेटा हमने ऐप में इंटीग्रेट कर दिया है। अगर आप, आपका डेटा, आपका कॉन्स्टिट्यूएंसी उन कॉन्स्टिट्यूएंसी में से है, तो आप जैसे ही missing voters by polling booth button click करेंगे, आपके कॉन्स्टिट्यूएंसी के तमाम पोलिंग बूथ और एक पोलिंग बूथ में कितने घर हैं आपको दिख जाएंगे। अगर आप एक पोलिंग बूथ क्लिक करेंगे तो उसके, उस पोलिंग बूथ के तमाम स्ट्रीट नेम्स, गली के नाम और एक गली में कितने घर हैं दिख जाएंगे। अगर आप एक गली को क्लिक करेंगे तो पूरे घर के नंबर और घर में कितने वोटर हैं दिख जाएंगे। तो मैं लोगों से अपील करता हूं, उन घरों पे जाइए जहाँ पे लिखा हुआ है कि एक वोटर है, क्योंकि एक वोटर रहना मुमकिन नहीं है। उनसे जाके पूछिए कि मिसिंग वोटर्स ऐप में इस घर में सिर्फ एक ही वोटर दिखाई दे रहा है, क्या इनसे ज़्यादा भी वोटर घर में मौजूद हैं? अगर उन्होंने कहा कि हाँ मौजूद है, सिर्फ apply for voter ID button click कीजिए, जो दो नंबर का बटन है ऐप में, और एक छोटा सा फॉर्म है जिसमें पूछा जाएगा नाम, गार्डियन नेम, उनकी एक photo, upload photo button click कीजिए, ऑटोमेटिकली कैमरा एक्टिवेट हो जाएगा, उनकी तस्वीर ले लीजिए। फिर एज प्रूफ के लिए पांच डॉक्यूमेंट है, आधार कार्ड है, पैन कार्ड है, जो भी आप उनके पास मौजूद है वो वो डॉक्यूमेंट क्लिक कीजिए, उसकी फ़ोटो ले लीजिए और सबमिट क्लिक कर दीजिए। मैं आपके ज़रिए लोगों को ये बताना चाहता हूँ, लोग समझते हैं कि एड्रेस प्रूफ डॉक्यूमेंट उनके नाम पे रहना ज़रूरी है, वो नहीं है। लोग कहते हैं कि एड्रेस प्रूफ के लिए हम लोग करंट के बिल दें, करंट के बिल तो मकानदार के नाम पे है, वाटर बिल मकानदार के नाम पे है। देखिए एड्रेस प्रूफ जैसा आप किसी को गूगल में मैप भेजते हैं ना, पिन कि आप कहाँ हैं तो आप पिन भेजते हैं, तो उस तरह का डॉक्यूमेंट है। एड्रेस प्रूफ डॉक्यूमेंट का एक्चुअल पर्पज़ ये है कि कहाँ पे बूथ लेवल ऑफिसर आए आपसे मिलने के लिए, आपकी इंक्वायरी करने के लिए, तो आप अपने ओनर का नाम भी आप दे सकते हैं। देखिए अगर किसी के पास कुछ भी डॉक्यूमेंट ना हो एड्रेस प्रूफ के लिए, तो अगर कोई आदमी रोड पे रहता हो और किसी ने उनको ख़त लिख दिया जो इंडियन पोस्टल सर्विस से वो आदमी के पास आ गया कि ख़ालिद सैफुल्लाह ये रोड पे रहते हैं इस दुकान के सामने, वो कार्ड भी बता के आप वोट ले सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है। ज़्यादातर लोगों को ये पता नहीं है, वो अप्लाई नहीं करते हैं। तो मैं लोगों से कहता हूँ अपनी गली की जिम्मेदारी लीजिए, दो मिनट में आपको ऐप के ज़रिए आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। फिल करिए आप, मैं जिम्मेदारी लेता हूँ, इंशाल्लाह मैं पूरी कोशिश करूँगा पूरे स्टेजेस electioncommission के जो होते हैं जब तक मैं आपका एप्लीकेशन ट्रैक करूँगा, और आपको जिस दिन वोटर कार्ड एनरोल हो जाएगा तभी भी मैं मैसेज के ज़रिए आपको बताऊंगा।
ये बहुत इंपॉर्टेंट आपका काम है और देखिए ये लोकतंत्र और संविधान को मजबूत करता है। हमारे देश को हम कहते हैं कि हमारा देश जो है वो नौजवान प्रधान देश है, है ना, हमारे यूथ सबसे ज़्यादा हैं। और अनफॉर्चुनेटली एक डाटा ये भी है कि हमारे जो यूथ्स हैं उनका वोटर लिस्ट में नाम बहुत तेज़ी के साथ जो है वो घट रहा है बिकॉज ऑफ दिस प्रॉब्लम जो हम लोगों ने डिस्कस किया है। जाहिर है आपने जो है ख़ालिद साहब, मेरे ख्याल है हमारे दर्शक इस बात को समझ नहीं पाए और न सुन पाए हैं अभी। ख़ालिद साहब का जो सफ़र शुरू हुआ था वो बेवाओं को पेंशन दिलाने से हुआ था <laughs> और दूसरा सफ़र इन्होंने ओल्ड एज पेंशन के लिए शुरू किया था, लेकिन ये अचानक इस सफ़र पर चलते हुए वोटर मिसिंग आईडी पर आ गए हैं और संविधान और लोकतंत्र को बचाने की बड़ा ज़िम्मा इन्होंने अपने कंधों पर ले लिया है। आप इनका कितना साथ देंगे हम आपसे पूछना चाहेंगे, आप अपने कमेंट्स में ज़रूर लिखिएगा। लेकिन इससे पहले आपको अब ये विडोज़ की पेंशन्स और ओल्ड एज की पेंशन और आज voter missing voter ID missing app बनाने के बाद दोनों में से कौन सा बेहतर आपको अपना मकसद लग रहा है?
देखिए, वोटर पेंशन्स दिलाने का काम हम साल के बारह महीने कर सकते हैं। अभी सूरत हाल ये है कि वक्त की ज़रूरत है कि हम अपना वोटर कार्ड बनाएं, अपने घर वालों का वोटर कार्ड बनाएं, बचाएं, अपने पड़ोसियों का, रिश्तेदारों का वोटर कार्ड बनाएं। मैं तमाम लोगों से अपील करता हूं कि 12 अप्रैल दिल्ली में और यूपी से बहुत जगह बहुत जगहों पे जहाँ पे लास्ट फेज़ में इलेक्शन हो रही है, 12 अप्रैल तक अभी भी हम लोग एनरोलमेंट कर सकते हैं। तो अपनी पूरी एनर्जीज, अपनी पूरी ताकत इस पर फोकस कीजिए। मैं आपके ज़रिए स्पेशली मीडिया के लोगों से गुजारिश करता हूँ, आपके पास सबसे बड़ी ताकत है। देखिए, technologie एक है और इन्फॉर्मेशन लोगों तक ले जाना दूसरा है। आप ज़्यादातर लोगों में ये चीज़ को पहुंचाने की कोशिश कीजिए। मेरे पास अगर आप देखेंगे ऐप में, मैं आपको डेटा बताऊंगा, ऐसे ऐसे वॉलंटियर्स हैं जिन्होंने पाँच पाँच सौ छः छः सौ लोगों का वोटर कार्ड बनाया है। ये मिले कैसा हमें? किसी ने किसी पेपर ने किसी पेपर पेपर में इन्होंने पढ़ लिया आपके बारे में, इन्हों बारे में ऐप इंस्टॉल कर लिए और वो दूसरों का वोटर कार्ड बनाने में काम करना शुरू हो गए। तो मैं आपसे गुजारिश करता हूँ, विनती करता हूँ कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक बात पहुँचाइए ताकि ज़्यादा से लोगों को वोटर कार्ड बन सके।
सैफुल्लाह साहब, एक आखिरी सवाल रहेगा कि जो इस वक्त जो फॉर्म के अंदर डाटा एंट्री होगा वो कितना सुरक्षित है और आपका ऐप कौन-कौन सी अलॉटमेंट मांगता है, क्या-क्या चीज़ें उसमें अलाउ करनी पड़ती है? क्योंकि ये एक बहुत जिम्मेदारी की चीज़ है कि जिस ऐप को आप डाउनलोड कर रहे हैं वो कितना सुरक्षित है और जो डाटा उसमें अपना डाल रहा है वो कितना सुरक्षित है। क्या आपका ऐप उसकी जिम्मेदारी लेता है?
देखिए, बहुत अच्छा सवाल पूछा आप, आपने। पहले तो चीज़ हम लोगों ने अमेज़ॉन सर्वर ए डब्ल्यू एस पे अपना अपना साइट रखा है जो बहुत ही सिक्योर है, वर्ल्ड का सबसे बड़ा सिक्योर प्लेटफॉर्म है, नंबर एक। दूसरा, हम लोग आपका डेटा सिर्फ जब तक रखते हैं तब तक आपका कार्ड अप्रूव हो। जब हमें पता चलता है कि आपका कार्ड अप्रूव हो गया है तो उसी दिन हम आपका डेटा डिलीट कर देते हैं। थर्ड, जो वॉलंटियर आपका डेटा हमारे हम तक पहुंचा रहा है, जैसा ही वो वॉलंटियर आपका फॉर्म लेके डेटा हम लोगों तक दे देगा, उसके बाद वॉलंटियर को भी वो डेटा का एक्सेस नहीं रहेगा। और हम लोग एक उनकी मदद करने के लिए ले रहे हैं। अगर देखिए, एड्रेस प्रूफ के, एज प्रूफ के लिए बहुत से डॉक्यूमेंट्स है, उसमें आधार एक है। अगर आप समझते हैं कि मुझे आधार नहीं देना है तो आप ड्राइविंग लाइसेंस दे दीजिए या आप अपनी टेंथ की मार्कलिस्ट दे दीजिए। तो आप दूसरे डॉक्यूमेंट्स भी दे सकते हैं। अगर आप डर रहे हैं कि कुछ पॉसिबिलिटी हो सकती है, ये डर से आप अपना वोटर कार्ड बनाना मत रोक, मत रो, मत रोकिए। आपको वोटर कार्ड बनाने के लिए जो दूसरे एज प्रूफ डॉक्यूमेंट्स है जो आप समझते हैं दे सकते हैं, वो दे दीजिए।
बहुत शुक्रिया आपका ख़ालिद साहब। गिरा दिया है तो साहिल पे इंतज़ार न कर, अगर वो डूब गया है तो बहुत दूर निकलेगा। हमें इंतज़ार करना होगा उस दिन का कि जब हिंदुस्तान के सारे वोटर्स एनलिस्टेड होंगे और सारे के सारे हिंदुस्तान में अपनी पसंद की सरकारें बनाने का काम करेंगे। हम उम्मीद करते हैं कि हमारा ये प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा। आप बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत शुक्रिया।